Hello everyone and welcome to our channel NIFT NID UCEED with key art and design. इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि W U D World University of Design का जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है, application form है, उसे कैसे फिल करना है। तो सबसे पहले आपको ऊपर पूछा है एंटर नेम। एंटर नेम पे आपको अपना नाम लिखना है। यहाँ पे जैसे मैं अपना नाम लिख देता हूँ यश सिंह। देन आपको यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस लिखना है, जो भी आपका पर्सनल ईमेल एड्रेस है वो। एंड जो भी आप ईमेल एड्रेस लिखेंगे, याद रखिएगा वही ईमेल एड्रेस आपका लॉगिन के लिए आईडी पासवर्ड बनेगा। देन आपका नंबर, फ़ोन नंबर, यहाँ पे आपको अपना फ़ोन नंबर डालना है, पर्सनल फ़ोन नंबर, जिस पे wud के तरफ से रिलेटेड, आपके एडमिशन प्रोसेस के रिलेटेड कोई भी अपडेट होगा तो उस नंबर पे जाएगा। देन आपको यहाँ पे अपने एक पासवर्ड क्रिएट करना है, जो भी पासवर्ड आपको सूटेबल लगे, जो ईजिली याद रहे, वो पासवर्ड आपको यहाँ पे लिखना है। देन आपको अपना स्टेट, स्टेट सिलेक्ट करना है, जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं। जैसे अगर आप दिल्ली से हैं तो दिल्ली, गोवा, असम, जहाँ से भी आपको सिलेक्ट करना है। देन जैसे मैं यहाँ पर अगर दिल्ली सिलेक्ट करता हूँ, दिल्ली सिलेक्ट करने के बाद आपको अपना सिटी चूज़ करना है कि आप कौन से सिटी से बिलोंग करते हो स्टेट में। जैसे मैं यहाँ पे साउथ दिल्ली सिलेक्ट करता हूँ। देन आपको अपना कोर्स सिलेक्ट करना है। इन नीचे दिए गए जिस भी कोर्स में आप एडमिशन लेना चाहते हैं उसमें से किसी एक कोर्स को आपको चूज़ करना है। जैसे मैं यहाँ पे बी डी चूज़ करता हूँ। बी डी चूज़ करने के बाद सिलेक्ट स्पेशलाइजेशन, आपको उस कोर्स के अंदर एग्जैक्टली क्या करना है। जैसे इन बी डी में ये सारे ऑप्शंस मिलते हैं आपको, तो इसमें मैं चूज़ करता हूँ animation and game design. Then इसके नीचे एक कैप्चा कोड है, जो भी कोड सबके यहाँ पे डिफरेंट होंगे, यही कोड आपको यहाँ पे सेम लिखना है। जैसे मेरे यहाँ पे भी सेवन ट्वेंटी है, बी सिक्स सिक्सटी टू, ये ऐसे सबके डिफरेंट होंगे। तो आपको जो भी कोड यहाँ पे लिखा है वो आपको सेम टू सेम यहाँ पे लिखना है। एंड इन केस आपको आपका कोड यहाँ पे जो लिखा हुआ है समझ नहीं आता तो यहाँ पे जो बटन बना है इसको आप प्रेस करके रिफ्रेश कर सकते हैं। इसमें आपको नए कोड मिलेंगे जो आपको ईजी लगे कि हाँ ये मेरे को समझ आ रहा है, वही आप लिख सकते, यहाँ पे देख के लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पे सी नाइन्टी सेवन है तो मैं सी नाइन्टी सेवन लिखता हूँ। देन यहाँ पे ये लिखने के बाद नीचे है एक टिक बॉक्स बना है जिसमें लिखा है I agree to receive information by signing up on World University of Design. इसका मतलब यही है कि इस पर टिक करने के बाद आप ये एग्री करते हैं कि आप wud को अपना सारी इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, उनकी तरफ से कुछ भी इंफॉर्मेशन या अपडेट है वो आप जो, जो डिटेल्स आपने प्रोवाइड की है उसमें आ जाएगा। तो ये सारा एक बार आप जब भर लेंगे उसके बाद आपको सिंपली रजिस्टर पे क्लिक करना है। जैसे ही आप एक बार रजिस्टर पे क्लिक करते हैं तो ये पेज आपके पास ओपन हो जाएगा जहाँ पे लिखा है thank you for registering with World University of Design, we have sent you a verification link to your email ID, kindly click on the link to complete the verification process. Register पे क्लिक करने के बाद अब ये मैसेज दिया इन्होंने कि आपका जो फर्स्ट प्रोसेस था छोटा सा वो कंप्लीट हो गया रजिस्टरिंग वाला, लेकिन अब वेरिफिकेशन के लिए इन्होंने एक मेल भेजा है, जो मेल आपके ईमेल आईडी पे गया है, जो ईमेल आईडी आपने रजिस्ट्रेशन के टाइम डाला था। तो वो ईमेल आईडी आप जब खोलेंगे वहाँ पे एक W D World University of Design की तरफ से एक मेल आया होगा जिसमें एक लिंक होगा, उस लिंक पे क्लिक करके आपको अपना ईमेल आईडी वेरीफाई करना है।
तो ये वो ईमेल है जो वर्ल्ड यूनिवर्सिटी ऑफ डिज़ाइन से आपके पास आएगा जब आप रजिस्टर कर लेंगे। एंड यहाँ पे आप जैसे देख सकते हैं आपका यहाँ पे आपका नाम मेंशन होगा, देन आपने कौन सा कोर्स चूज किया वो मेंशन होगा, देन उसके नीचे लिखा है वेरीफाई ईमेल। वेरीफाई ईमेल पे क्लिक करने के बाद, ईमेल वेरीफाई करने के बाद ये पेज आपके पास खुल जाएगा जहाँ सबसे ऊपर है ऑल एप्लीकेशन फॉर्म्स। तो एप्लीकेशन फॉर्म्स में आपके पास तीन ऑप्शंस आपको WUD की तरफ से मिलेंगे। एक है UG, under graduate, PG, post graduate, diploma. अगर आप यूजी के लिए फिलअप कर रहे हैं तो आपको यूजी पे जाके यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। अगर आप पीजी के लिए कर रहे हैं तो आपको पीजी के यहाँ पे अप्लाई नाउ पे क्लिक करना है। और अगर आप डिप्लोमा के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको कुछ टाइम वेट करना पड़ेगा क्योंकि डिप्लोमा का जो एप्लीकेशन प्रोसेस है वो अभी स्टार्ट नहीं हुआ है। एंड इसके साथ ही यहाँ पे एप्लीकेशन फीस भी लिखी है one zero one seven point seven zero, जो, जो तीनों के लिए ही सेम है। तो जब एक बार आप सारा अपना एप्लीकेशन प्रोसेस कंप्लीट कर लेंगे उसके बाद आपको ये फ़ी अमाउंट है ये पे करना है। तो यहाँ पे अब मैं अप्लाई नाउ पे क्लिक करता हूँ। अब अप्लाई नाउ पे क्लिक करने पे ये पेज आपके सामने खुलेगा जहाँ ऊपर आपको पाँच स्टेप्स दिए गए होंगे, सब जिसमें सबसे पहला स्टेप है जहाँ से स्टार्ट होगा वो है applicants details, then address details, then detail of qualifying examination, declaration, payment. तो एप्लीकेंट डिटेल्स में आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स वगैरह डालनी है, एड्रेस डिटेल्स में आपको आपका एड्रेस डालना है, then details of qualifying examination ten twelfth उन सब के एग्जामिनेशन के जो भी आपको नंबर्स वगैरह यहाँ पे डिटेल्स ऑफ क्वालिफाइंग एग्जाम में आपको लिखने हैं, वहाँ पे अपडेट करना है। देन है डिक्लेरेशन, डिक्लेरेशन में मेनली आपका फोटो एंड सिग्नेचर वगैरह आपको अपलोड करना होगा। देन है पेमेंट, यहाँ पे आपको फाइनल पेमेंट देके पेमेंट करने के बाद ये प्रोसीजर आपका खत्म हो जाएगा। तो जब तक आप एप्लीकेंट जो फर्स्ट स्टेप है वो कंप्लीट नहीं करेंगे तो ये बाकी जो स्टेप्स है वो अनलॉक नहीं होंगे, तो आपको स्टेप बाय स्टेप करना है। तो एप्लीकेंट डिटेल्स में सबसे पहले आपको यहाँ पे पाँच इंस्ट्रक्शंस दिए हैं। जो सबसे पहले इंस्ट्रक्शन वो है candidate who have appeared in the pre qualifying examination and whose results are awaited may also apply. Such candidates will be considered for provisional admission subject to submission of the relevant documents satisfying eligibility conditions. So यहाँ पे दिए कि किसी भी अगर आ, कोई भी स्टूडेंट है जिसने ये प्री क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन दिया है और वो रिजल्ट का वेट कर रहे हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं। उनका जो एडमिशन का प्रोसेस होगा वो अलग तरीके से कंसिडर्ड होगा एंड वो भी उनको जब उसका रिजल्ट आएगा देन उसके अगेंस्ट आपको आपके डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपलोड करने पड़ेंगे, जो भी डॉक्यूमेंट्स आपसे मांगे जाएंगे। देन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के हिसाब से जो आपका रिजल्ट है वो बताया जाएगा। देन सेकंड है mention correct personal education details while filling the form, also keep your photograph ready to upload. तो यहाँ पे ये बोला है कि आपकी जो जो भी पर्सनल डिटेल्स वगैरह आपसे मांगी जाएंगी आगे एंड एजुकेशन से रिलेटेड भी जो जो भी आपसे डिटेल्स मांगी जाएंगी वो सारी आपको करेक्ट भरनी है। कोई भी अगर मिसलीडिंग इन्फॉर्मेशन आप भरते हैं, मतलब कोई भी गलत इन्फॉर्मेशन आप भरते हैं जानबूझ के या गलती से, अगर ऐसा कुछ गलत इन्फॉर्मेशन आप डाल देते हैं तो आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो सकता है। देन थर्ड, Mere submission of application and fulfilling the minimum eligibility criteria does not guarantee admission. इसमें यह है कि जो भी wud की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है एडमिशन की एंड वो क्राइटेरिया आप फुलफिल करते हैं, मतलब वो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपसे मैच करती है, इसका मतलब ये नहीं है कि आपको एडमिशन मिल जाएगा। तो इसकी ये, अ, इसकी कोई गारंटी नहीं है कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैच करना ही मतलब आपका एडमिशन जो है वो सिक्योर हो गया। देन फोर्थ है, an applicant may apply for more than one program offered by a school, indicating his her preference by filling a single application form. However, a separate application is required to be submitted for program offered by different schools. Registration fee should be deposited separately for each application form. So यहाँ पे ये बोला गया है कि जो भी कैंडिडेट्स है, अगर आप बी डेस के लिए, मतलब एग्जाम्पल मानते हैं कि आपने बी डेस के लिए फॉर्म भरा है, तो बी डेस के अलावा और भी किसी प्रोग्राम, उस कोर्स में और भी किसी प्रोग्राम के लिए आप फिल कर सकते हैं। अ, अगर आप किसी और प्रोग्राम में भी इंटरेस्टेड हैं, तो जिनमें मतलब अपनी प्रायोरिटी, प्रायोरिटी के हिसाब से, तो जिनमें भी आपको फिर, अ, एडमिशन, जिसमें आपके चांसेस ज़्यादा होंगे वहाँ पे आपको एडमिशन मिल जाएगा। देन है fifth, in all the matters relating to the admission the decision of WUD will be final and binding on the applicant. So यहाँ पे यही है कि, अ, जो भी, अ, एडमिशन के रिलेटेड कोई भी मैटर हो, कुछ भी हो, जो लास्ट एंड फाइनल डिसीजन होगा वो wud का ही होगा, अ, wud के अथॉरिटीज़ का ही होगा। वो लोग ही डिसाइड करेंगे कि, अ, आपका एडमिशन सिक्योर हो रहा है, आपको एडमिशन मिल रहा है कि नहीं। भले ही आपका जो, अ, फॉर्म बिल्कुल ही करेक्ट हो या फिर आपकी जो भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो मैच कर रही हो, बट जो भी फाइनल डिसीजन होगा वह wud का होगा। तो अब हम एप्लीकेशन की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले है प्रोग्राम डिटेल्स। प्रोग्राम डिटेल्स में आपको यहाँ पे डिग्री अप्लाइड में आपको जो भी, अ, कोर्स था, आपको जो भी डिग्री है वो सिलेक्ट करना है। जैसे मैंने यहाँ पे बी डेस किया है। देन प्रायोरिटी वन, मतलब इस बी डिज़ाइन जो, अ, कोर्स है उसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्राम्स हैं, जैसे हमने बाहर रजिस्ट्रेशन के टाइम देखा था। तो यहाँ पे प्रायोरिटी वन है, मतलब, अ, मान लीजिए मेरी, अ, मैं, अ, बी डिज़ाइन में animation and game, uh, animation and game design चाहता हूँ प्रोग्राम, ये प्रोग्राम चाहता हूँ, तो मैं प्रायोरिटी वन में यही दूंगा। बट इसके अलावा प्रायोरिटी टू है, इसका मतलब ये है कि इन केस अगर एनिमेशन एंड गेम डिज़ाइन में मुझे एडमिशन नहीं मिलता तो इसके अलावा और ऐसी क्या चीज़ है जो मेरे इंटरेस्ट में है मैं और करना चाहता हूँ। फॉर एग्जांपल इसमें फैशन डिज़ाइन को सेकंड प्रायोरिटी देता हूँ, मतलब अगर इन केस मुझे एनिमेशन एंड गेम डिज़ाइन में सीट नहीं मिलता तो मेरे को मेरे, मेरी सेकंड प्रायोरिटी मिल जाएगी जो है फैशन डिज़ाइन। देन है आपका पर्सनल डिटेल। पर्सनल डिटेल में वही आपको अपना, अपना नाम, अगर आपको कोई मिडिल नेम है तो मिडिल नेम डालना है, देन आपका लास्ट नेम, देन आपका email ID, then mobile number, WhatsApp number, date of birth, gender and blood group. Hostel accommodation required इसमें है कि अगर आपको हॉस्टल चाहिए तो येस, अगर नहीं चाहिए तो नो। देन आपका रिलीजन, आप किस रिलीजन से देन आपका रिलीजियन, आप किस रिलीजियन से बिलोंग करते हैं, हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन, सिख या अदर्स। अदर्स में आपको फिर आपका जो जिस रिलीजन से आप बिलोंग करते हो वहाँ पे मेंशन नहीं है तो वो आपको यहाँ पे टाइप करना है अदर पे क्लिक करने के बाद। देन आपका नेशनलिटी, आप किस नेशनलिटी से बिलोंग करते हैं, इंडियन, अफगान, जो भी यहाँ पे जितने भी ऑप्शन है उसमें से आप जिस नेशनल नेशनलिटी से बिलोंग करते हो वो आपको क्लिक करना है। जैसे मैं इंडियन कर देता हूँ। देन आप कैटेगरी, कैटेगरी आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, general, S C, S T, O B C, जो भी जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं आपको वो यहाँ पे सिलेक्ट करना है। देन आपको यहाँ पर अपना आधार कार्ड नंबर डालना है। आधार कार्ड नंबर डालने के बाद फिर नीचे आएंगे आपके पेरेंट्स डिटेल। यहाँ पे आपको अपना फादर नेम डालना है, फादर का मोबाइल नंबर डालना है, फादर का ईमेल आईडी डालना है। देन फादर का ऑक्यूपेशन कि आपके फादर क्या करते हैं, अगर वो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट से या बिजनेस या डिफेंस या गवर्नमेंट सेक्टर जो भी है यहाँ से चूज़ करना है। लेकिन अगर वो किसी और सेक्टर से है जो यहाँ पे मेंशन नहीं है तो आपको अदर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे टाइप कर देना है। देन आपके फादर की एनुअल इनकम इन लैख, मतलब आपके फादर ईयरली कितना इनकम करते हैं, जैसे आपका जो भी फादर आपके मंथली आपके फादर को सैलरी मिलती है उसको आपको मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व करके यहाँ पे लिखना है। सेम आप मदर का नाम लिखना है, देन आपके मदर का मोबाइल नंबर, देन मदर का ईमेल आईडी, देन मदर का ऑक्यूपेशन, आपकी मॉम क्या करती है यहाँ से चूज़ करके, अगर यहाँ पे नहीं दिए तो सेम आपको अदर पे क्लिक करके वो लिखना है। एंड इनकेस आपकी मॉम होम मेकर है तो होम मेकर पे आपको क्लिक करना है। होम मेकर पे क्लिक करने के बाद जो ये पेमेंट का ऑप्शन है वो हट जाएगा। तो एक बार ये सारा प्रोसेस आप क्लियर कर लेते हैं, देन आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो एप्लीकेंट्स डिटेल जो हमारा फर्स्ट स्टेप था वो कंप्लीट करने के बाद जब हमने नेक्स्ट प्रेस किया तो अब हम आ गए हैं एड्रेस डिटेल्स में। एड्रेस डिटेल्स में सबसे पहले हमसे पूछा गया है एड्रेस फॉर करस्पॉन्डेंस। तो यहाँ पे आपको अपना जो कम्युनिकेशन एड्रेस है वो डालना है जहाँ पे आप जहाँ पे आप अभी स्टे कर रहे हैं, जहाँ पे इन केस अगर wud की तरफ से कभी भी आपको कोई भी लेटर वगैरह आता है या कुछ भी, तो वो एड्रेस आपको यहाँ लिखना है जिस एड्रेस पे आप अभी स्टे कर रहे हैं। So country, state, district and city, ये हमने पिछले स्टेप में थोड़ा भर लिया था तो इसलिए वो प्रीफिल हो गया। इसके अलावा ये जो address line one, address line two, pin code ये है, यहाँ पे आपको अपना डिटेल एड्रेस डालना है जहाँ पे आप अभी स्टे करते हैं। इसके अलावा नीचे एक ऑप्शन आपको मिलेगा कि यहाँ पे लिखा है is permanent address same as address for communication. मतलब अ, बहुत टाइम पे ऐसा होता है कि लोग अ, अपने परमानेंट एड्रेस में नहीं रहते हैं, उनका permanent address as per document कुछ और होता है लेकिन वो स्टे कहीं और कर रहे होते हैं। तो अगर ऐसा है आपका जो आप जहाँ पे रहते हैं वो आपका परमानेंट एड्रेस नहीं है तो आपको यहाँ पे नो लिखना है एंड यहाँ पे अपना परमानेंट एड्रेस डाल देना है। लेकिन आप अपने परमानेंट एड्रेस पे रह रहे हैं तो आपको यहाँ पे येस लिखना है। अगर येस लिखेंगे तो ये ऑप्शन हट जाएगा। देन नेक्स्ट करना है तो यहाँ पे आपको जो स्टेप टू है वो कंप्लीट हो जाएगा।
अब स्टेप टू जो आपका एड्रेस डिटेल्स था वो कंप्लीट करने के बाद हम स्टेप थ्री में आ गए हैं, जहाँ पे आप सब आपकी डिटेल्स ऑफ क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन पूछा है। यहाँ पे आपको अपने टेंथ एंड ट्वेल्थ के मार्क्स डिटेल्स वगैरह डालना है, जिस स्कूल से आपने अपना टेंथ एंड ट्वेल्थ कंप्लीट किया है एंड क्या मार्क्स आपको मिले हैं वो सारी डिटेल्स यहाँ पे डालना है। तो सबसे पहले टेंथ टेंथ डिटेल्स, यहाँ पे इंस्टीट्यूट नेम मतलब आपको अपने स्कूल का नाम डालना है जहाँ से आपने अपना टेंथ कंप्लीट किया है। देन आपको यहाँ से अपना बोर्ड सिलेक्ट करना है जिस बोर्ड के अंडर आपने अपना टेंथ कंप्लीट किया है। एंड इन केस यहाँ पे आपका बोर्ड मेंशन नहीं है तो आपको अदर पे क्लिक करके यहाँ पे अपने बोर्ड का नाम टाइप करना है। देन टेंथ आपने किस साल में पास किया है वो यहाँ से आपको ईयर सिलेक्ट कर लेना है, 2019, 2020, 2021, जब भी आपने अपना टेंथ कंप्लीट किया वो ईयर यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है। देन यहाँ पे अपने जो मार्किंग स्कीम है वो सिलेक्ट करना है। अगर आप सी जी पी सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे टेंथ में आपको कितनी सी जी पी मिली है वो सी जी पी डालना है। देन परसेंटेज अगर आप सिलेक्ट करते हैं तो टेंथ में आपको कितनी परसेंटेज मिली आपको ये यहाँ फिल करना है। इसके बाद है ट्वेल्थ, ट्वेल्थ में आपको अपने इंस्टीट्यूट नेम सेम आपको अपने यहाँ पे स्कूल का नाम डालना है जिस स्कूल से आपने अपना ट्वेल्थ कंप्लीट किया है। देन सेम आपको अपना बोर्ड यहाँ से सिलेक्ट करना है। ईयर ऑफ पासिंग में आपने आपका जो ट्वेल्थ है वो कब पास किया है वो सिलेक्ट करना है। एंड यहाँ पे दिया है रिजल्ट स्टेटस। रिजल्ट स्टेटस मतलब अगर आप 2023 में कुछ बच्चे अगर नेक्स्ट ईयर 2023 में अपीयर करने वाले हैं तो उनको यहाँ पे अपीयरिंग सिलेक्ट करना है। एंड अगर आप पहले ही अपना जो ट्वेल्थ का है ट्वेल्थ का बोर्ड दे चुके हैं, रिजल्ट आ चुका है, तो pass out select pass out select करना है। पास आउट सिलेक्ट करते ही यहाँ पे मार्किंग स्कीम आपका आ जाएगा। तो सेम आपको उसी अकॉर्डिंगली अपना जो मार्क मार्क्स हैं यहाँ से सिलेक्ट करके अगर आप सी जी पी डालते हैं तो यहाँ पे सी जी पी या परसेंटेज सिलेक्ट करके आपको परसेंटेज यहाँ पे लिखना है। एंड अगर आप अपीयरिंग कर रहे हैं 2023 में नेक्स्ट ईयर ट्वेल्थ अपीयर करने वाले हैं तो अपीयरिंग करना है तो यहाँ से आपका जो मार्किंग स्कीम है वो हट जाएगा। देन स्ट्रीम, आपने ट्वेल्थ में क्या स्ट्रीम यूज़ की, चूज़ किया है, आर्ट, कॉमर्स या साइंस, इन तीनों ऑप्शन में से चूज़ करना है। लेकिन अगर आपने इन तीनों में से आपने कुछ और चूज़ किया यहाँ पे तो आपको अदर चूज़ करके यहाँ पे अपना जो सब्जेक्ट है वो लिख देना है। देन यहाँ पे अब आपको अपना नेशनल एकेडमिक डिपॉजिटरी आईडी डालना है। ये बेसिकली अगर कुछ लोगों का कन्फ्यूजन है तो ये एक डिजी लॉकर ऐप आता है जो कि गवर्नमेंट अप्रूव्ड ऐप है, जहाँ पे आप अपने सारे award, certificates and important documents upload करते हैं। तो उसकी जो आईडी है वो आईडी आपको यहाँ पे डालनी है जस्ट फॉर सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन वगैरह के लिए। तो ये आईडी यहाँ पे आपको लिखना है। इसके बाद है have you appeared for any other entrance exam, yes और नो। अगर आप ये सिलेक्ट करते हैं मतलब आप किसी और एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए भी अपियर हुए हैं तो इसके अकॉर्डिंगली आपको यहाँ पे अपना जो टेस्ट के टेस्ट का जो जिस एग्ज़ाम के लिए अपियर है उसका एग्ज़ाम का नाम, देन जिस मंथ या ईयर में आप अपीयर हुए हैं वो, देन आपका जो रिजल्ट स्टेटस है वो सिलेक्ट करना है, स्कोर डालना है। तो ये अगर आपने किसी और कॉलेज है नेफ्ट, एन आई डी, बहुत से स्टूडेंट है वो एक्स्ट्रा एंट्रेंस एग्जाम देते हैं तो उसके अकॉर्डिंगली आपको यहाँ डिटेल डालना है। लेकिन आपने ये फर्स्ट टाइम आप डब्ल्यू डी का ही फिल करना है, इसके अलावा आपने कहीं और नहीं किया तो आपको नो करके बस नेक्स्ट पे क्लिक करना है।
सो स्टेप थ्री जो डिटेल्स ऑफ क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन था वो कंप्लीट करने के बाद अब हम डिक्लेरेशन वाले स्टेप में आ गए हैं, जो हमारा स्टेप फोर है। यहाँ पे आपसे कुछ डिक्लेरेशन मांगा है, declaration by the candidates and declaration by the parent guardian. तो डिक्लेरेशन बाय द कैंडिडेट्स में यहाँ पे लिखा है I declare that the entries made by the application form is true in respect in case any entry और इंफॉर्मेशन फाउंड। सो फर्स्ट में यही बोला गया है कि जो भी एंट्रीज आपने पिछले सारे स्टेप में भरी हैं, जो भी डिटेल्स आपने डाली है वो सारी करेक्ट है, एंड इन केस कुछ भी उसमें मिसलीडिंग या फिर कुछ भी गलत होता है, भले ही आपने वो जानबूझ के डाला हो या गलती से डाला हो, तो wud जो है आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट कर सकता है। Then I know that admission to the WUD and my continuance on it rolls are subject to provision of WUD and any other rules and instruction which may be issued from time to time. I shall abide by the rules of discipline, proper conduct. So okay, second वाले में ये बोला गया है कि wud की तरफ से जो भी रूल्स एंड जो भी गाइडलाइंस आपको मिलेंगी वो सब आप फॉलो करेंगे, एंड टाइम टू टाइम आगे भी जो भी wud आपको रिस्पॉन्सिबिलिटीज या फिर जो भी रूल्स फॉलो करने के लिए बोलेंगे आप उन्हें प्रॉपरली फॉलो करेंगे, एंड किसी भी तरह से किसी भी इलीगल एक्टिविटीज़ या फिर किसी कोई भी गलत काम जैसे रैगिंग इन सब में इन्वॉल्व नहीं होंगे। तो इसमें भी है कि अगर आपको एडमिशन मिल भी जाता है लेकिन आप आ, किसी भी तरह के गलत काम में इन्वॉल्व होते हैं या फिर कोई भी इलीगल एक्टिविटीज़ करते हैं तो wud आपको वहाँ से सस्पेंड कर सकता है। एंड थर्ड है I solemnly affirm that I have never been convicted by a court of law nor rust-, uh, rusticated, expelled from any educational institution, nor disqualified, debarred from any examination. So third में ये पूछा गया कि आपको कभी भी किसी भी अ, तरह से कोई भी लॉ ब्रेक करने की तरह से आपको कोर्ट के अंदर कभी कोर्ट में बुलाया नहीं गया है, या फिर इसके अलावा आप किसी भी स्कूल, इंस्टीट्यूट या कॉलेज से एक्सपेल्ड या रस्टिकेटेड नहीं किए गए हैं, या फिर आप किसी भी एग्जामिनेशन, किसी भी एग्जामिनेशन में आप अपीयर हुए वहाँ से डिस्क्वालीफाई नहीं किया गया। Then declaration by the parent guardian, तो आपके जो पेरेंट है या फिर गार्डियन है जिनका आपने डिटेल भरा है फॉर्म में आगे एप्लीकेंट डिटेल्स में, uh, उनसे भी एक डिक्लेरेशन मांगा जा रहा है। तो इसमें बेसिकली यही बोला जा रहा है कि uh, जो भी आपसे पेर-, आपके पेरेंट या गार्डियन से ये पूछा जा रहा है कि आपने जो भी डिटेल्स एंड ये, uh, इंफॉर्मेशन भरी है वो सब सही है, या आपके पेरेंट्स एक डिक्लेरेशन ले रहे हैं। एंड इन केस अगर आपको कभी भी wud कोई भी इलीगल एक्टिविटीज़ में या फिर किसी भी तरह से मिसलीडिंग या फिर कोई भी रूल ब्रेक करते हुए पकड़ता है तो वो आपके अगेंस्ट स्ट्रिक्ट एक्शंस ले सकता है। तो इससे आप इसके रिगार्डिंग जो आपके पेरेंट है या गार्जियन है उनसे डिक्लेरेशन ले रहे हैं। फिर यहाँ पे आपको अपना नाम, पेरेंट नेम, डेट, जिस डेट में आप ये फॉर्म फिल कर रहे हैं वो, अ, फिल करके I agree पे क्लिक करना है। I agree पे क्लिक करने का मतलब ये है कि आप ये दो डिक्लेरेशन दे रहे हैं एंड आप I agree पे क्लिक नहीं करेंगे तो तब तक आप वैसे भी ये जो स्टेप्स है वो कंप्लीट नहीं कर सकते। उसके अलावा नीचे लिखा है how did you get to know about WUD, आपको wud के बारे में कैसे पता चला।
मतलब आपने न्यूज़पेपर में कहीं WUD का ऐड देखा या सोशल मीडिया या Google, school fair, coaching institute, form from a friend और रिलेटिव अदर, मतलब इन ऑप्शन में से कहीं से भी आपको WUD के बारे में पता चला तो आपको वो सिलेक्ट करना है। फॉर एग्जांपल अगर आप ये वीडियो देखने के बाद आप WUD के WUD का जो एप्लीकेशन है वो भरने जा रहे हैं तो आपको सिंपली कोचिंग इंस्टीट्यूट में, कोचिंग इंस्टीट्यूट या फिर आप सोशल मीडिया में क्लिक करने के बाद मेक पेमेंट में जा सकते हैं। ये हम फाइनल पेमेंट वाले पेज में आ गए हैं। यहाँ पे आप अपने एक बार सारी जितनी पर्सनल डिटेल्स है वो चेक कर लीजिए कि आपका name, email ID, phone number सब सही है कि नहीं। लेकिन अगर कुछ भी आपको लगता है यहाँ पे कुछ मिस्टेक है तो आप वापस उसी स्टेप में जाके वो ठीक कर सकते हैं। एंड यहाँ पे आपको टोटल 101.70 की पेमेंट करनी है। पे, पेमेंट करने के लिए आपको मेक पेमेंट पे क्लिक करना पड़ेगा। मेक पेमेंट पे क्लिक करने के बाद आपके पास ये सारे ऑप्शन है। क्रेडिट कार्ड, अगर आपको क्रेडिट कार्ड से पे करना है तो आप क्रेडिट कार्ड पे क्लिक कर सकते हैं। डेबिट कार्ड है, नेट बैंकिंग है, पेटीएम वॉलेट से आप कर सकते हैं, और भी सारे वॉलेट के ऑप्शन है, यूपीआई से कर सकते हैं। एंड ईएमआई ऑप्शन पे आपको अपना बैंक सेलेक्ट करके उस अकॉर्डिंगली जिसमें भी आप अपना जो पेमेंट है वो करना चाहते हैं उस मोड को सिलेक्ट करके आपको बस पे करना है। एंड पे करते ही जो ये एप्लीकेशन वाला प्रोसेस था वो कंप्लीट हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा आपका काम। या अब WUD की तरफ से आपको कंफर्मेशन आएगा एंड जो भी आगे की अ, जो भी आगे की डिस्कशन वगैरह, जो भी नेक्स्ट स्टेप्स होगा वो सब आपको आपके ईमेल के थ्रू एंड जो आपने नंबर दिया उसके थ्रू कांटेक्ट किया जाएगा WUD की तरफ से। सो, इस वीडियो में बस यही था। होपफुली आप लोगों को थोड़ा हेल्प हुआ होगा इस वीडियो वीडियो से, रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं इसमें थोड़ा हेल्प मिला होगा। एंड इन केस आपको फिर भी किसी भी स्टेप में डाउट है या कुछ भी आपको पूछना है तो आप इस व्हाट्सएप नंबर पे हमें कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं। तो thank you and make sure आप इस वीडियो को लाइक करें एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।